Hello everyone, welcome to my channel hinditarotdeck 222। मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं एक pick a pile reading, जिसमें आज आपको पाइल सेलेक्ट करनी है आप लोगों का जो भी बर्थ मंथ है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आपका बर्थ मंथ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई एंड जून है तो पाइल नंबर वन आप लोगों के लिए है। और अगर आपका बर्थ मंथ है जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, तो सेकेंड नंबर की पाइल आप लोगों के लिए है। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि ये जो जुलाई मंथ आ रहा है, कमिंग जुलाई मंथ आपके लिए क्या न्यूज लेकर आ रहा है, क्या चेंजेस लेकर आ रहा है, ये चीजें आज हम देखेंगे। ये चीजें गाइस अच्छी बुरी दोनों तरह की हो सकती हैं। तो अगर अच्छी चीजें आती हैं तो आपको बहुत ज्यादा पॉजिटिव होना होगा उस चीज के लिए, आपको उस चीज को अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना होगा। और अगर ये चीजें आप लोगों की लाइफ में नेगेटिव न्यूज बनकर आती हैं तो आपको उसके प्रति सचेत होना है, उसके प्रति आपको सॉल्यूशंस निकालना है, इसीलिए ये रीडिंग करी जा रही है। तो मेन मोटिव है आपको यहाँ पे सचेत करना दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन, जिस किसी का भी बर्थ मंथ जनवरी से लेकर जून मंथ तक है। गाइज एक general reading है, कलेक्टिव रीडिंग है, तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है, ठीक है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए जुलाई मंथ मेरे व्यूअर्स के लिए क्या लेकर आ रहा है। गाइड कीजिए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए जुलाई मंथ मेरे व्यूअर्स के लिए क्या लेकर आ रहा है। जुलाई मंथ मेरे व्यूअर्स के लिए क्या लेकर आ रहा है, गाइड कीजिए universe. First, second, three, four, five, six. Tarot से देखते हैं कि मेरे व्यूअर्स की लाइफ में जुलाई मंथ में क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, क्या न्यूज आ रही है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चेंजेस आ रहे हैं जुलाई मंथ में मेरे व्यूअर्स के लिए, पाइल नंबर वन के लिए। Two, three, four, five, six, seven, eight and bottom of the deck eight of wands. Very nice भाई। जुलाई मंथ में आपके लिए क्या गाइडेंस दी जा रही है, मूनोलॉजी से देखते हैं मेरे व्यूअर्स के लिए यहाँ पे क्या गाइडेंस दी जा रही है जुलाई मंथ के लिए।
गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। वन टू एनर्जी ऑरेकल से देखते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। एंजल्स के गाइडेंस देखते हैं आपके लिए यहाँ पे क्या गाइडेंस दी जा रही है, मेरे व्यूअर्स को क्या क्या करना चाहिए july month में अपने आप पर, अपने रिश्ते पे। One two three four. Angels आपसे क्या कहना चाहती हैं july month के विषय में? गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए आप क्या कहना चाहते हो मेरे व्यूअर्स से july month के विषय में। One two three four. Major arcana से देखते हैं कि मेरे व्यूअर्स की लाइफ में july month में क्या-क्या न्यूज़ आने वाली है, अच्छी या बुरी, किस तरह की न्यूज़ आ सकती है ये। गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। वन टू थ्री फोर। चलिए इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। पहले हम ओशोज से देखते हैं कि क्या लेकर आने वाला है july month मेरे व्यूअर्स की लाइफ में। Slowing down, transformations, very nice, completions, consciousness, burden and flowering. देखिए पाइल नंबर वन, मुझे यहाँ पे अ, सबसे पहले ये दिखाई दे रहा है विद this flowering card कि july month में आपकी लाइफ में ना बहुत सारी खुशियाँ आने वाली हैं, बहुत खुशबू आने वाली है, यानी कि ओवरऑल आपकी लाइफ में काफी चीजें अच्छी होने वाली हैं, चाहे वो पैसों को लेकर हो, ग्रोथ कर लेकर हो, इमोशनली वाइज हो, यानी कि अगर आप काफी लंबे समय से काफी सैड एनर्जी में जी रहे थे, रह रहे थे, काफी ज्यादा बर्डन ले रहे थे किसी चीज का, चाहे वो मेटलिस्टिक फॉर्म में आप काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, चाहे किसी रिश्ते को लेकर, चाहे किसी इमोशनली, अ, लेवल, लेवल को लेकर आप काफी ज्यादा बर्डन फील कर रहे थे, तो july month में आपकी लाइफ में खुशियां आने वाली हैं, आपकी लाइफ खुशी से खिलकर उठने वाली हैं, ये चीजें दिखाई दे रही हैं। उसके अलग मुझे पाइल नंबर वन आपकी लाइफ में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म आता हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत ज्यादा चेंज आता हुआ दिखाई दे रहा है और मेन ये चेंज मुझे आपकी लाइफ में ना रिश्ते को लेकर दिखाई दे रहा है। अगर आप अपने पर्सन के साथ काफी लंबे समय से अलग थे, ब्रेकअप में थे, सेपरेशन में थे, तो अब यहाँ पे समय आ गया है कि अब आप कंप्लीट होने वाले हो। आपकी अधूरी कहानी, आपकी लव लाइफ की जो अधूरी कहानी है वो यहाँ पर कंप्लीट होने वाली है। मुझे यहाँ पे पाइल नंबर वन ये भी दिखाई दे रहा है कि इस july month में ना आप बहुत चीजों को मैनिफेस्ट करने वाले हो, तो आपसे यहाँ पे सचेत करा जा रहा है कि आपको थोड़ा पॉजिटिव रहना है, क्योंकि अब इस मंथ में आप जो मैनिफेस्ट करने वाले हो, जो सोच रखने वाले हो, वो आपकी लाइफ में होगा। कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली वो चीजें आपके माइंड में जाएंगी और वो चीजें आपकी लाइफ में आपको सर्व कर दी जाएंगी। तो आपको ट्राई करना है कि सोचने से पहले आपको सोचना है कि वो थॉट नेगेटिव है या पॉजिटिव है।
किसी मामलों को लेकर आप थोड़ा ना बर्डन फील कर सकते हो पाइल नंबर वन। उसका मेन कारण है कि चीजें काफी स्लो हो रही हैं, यानी कि हो सकता है ये चीजें होंगी तो कंप्लीट तो होंगी, लेकिन जो आप स्पीड चाहते हो कि भाई तुरंत हो जाए वो चीजें नहीं होंगी, हो जाएँगी लेकिन स्लोली स्लोली, यानी कि एंड ऑफ द जुलाई तक आकर ये चीजें होंगी। इस वजह से आप काफी ज्यादा बर्डन ले सकते हो, काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको गाइड किया जा रहा है कि आपको परेशान नहीं होना है, डिस्टर्ब नहीं होना है, क्योंकि अल्टीमेटली जो चीजें हो रही हैं वो आपके ही फेवर में हो रही हैं, आप ही की खुशियों के लिए हो रही हैं, आप ही को कंप्लीट करने के लिए हो रही हैं और आपकी लाइफ में जो चेंज आना चाहिए, ट्रांसफॉर्म आना चाहिए, उसके लिए हो रही हैं। काफी लंबे समय से आपकी जो एनर्जी स्लो चल रही है ना, वो अब मूवमेंट पकड़ेंगी with this eight of wands card. Overall energy यहाँ पर आई है। tarot से देखते हैं, वेरी नाइस, फर्स्ट कार्ड बहुत ब्यूटीफुल आया है। Again knight of pentacles slowing down का कार्ड आया है guys. Ten of wands, burden फिर से आया है। द वर्ल्ड, वेरी नाइस, बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है। देखिए पाइल नंबर वन, मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है डेफिनेटली आप ना बर्डन तो लेने वाले हो july month में, और उसका मेन कारण है चीजों का स्लो होना। ये चीजें तो यहाँ पे क्लियर हो गई क्योंकि tarot और ओशो ने सेम बात यहाँ पे बताई है। अगर आप किसी जस्टिस की मांग कर रहे हो और काफी लंबा समय हो गया है उस न्याय की मांग के लिए, यानी कि आपको किसी रिश्ते में अगर कमिटमेंट में लेकर किसी चीज को लेकर आपको न्याय नहीं मिल रहा है, चाहे आप किसी वर्क लाइफ के लिए आपको लग रहा है कि मुझे प्रमोशन मिलना चाहिए था, मैं डिजर्व करता हूं या करती हूं, या मुझे ये जॉब मिलनी चाहिए थी, तो उस चीज में आपको न्याय मिलेगा, उस चीज में मुझे तेजी पकड़ते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। या और उसके अलग मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि अगर आप किसी के कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हो काफी लंबे समय से, या किसी के आने का कि वो आपकी लाइफ में आ जाए, तो वो भी आपकी लाइफ में आएगा with this the knight of wands card and eight of wands card. लेकिन आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि थोड़ा आपको उस पर्सन का ना इंटेंशन समझना होगा कि वो बंदा या बंदी आपसे चाहता क्या है। तुरंत आपको निश्चय निर्णय नहीं लेना है, जल्दी में चीजें नहीं सॉल्व करनी है, क्योंकि नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत स्पीड को बताता है, इंटेंसिटी को बताता है। ये आपकी प्रॉब्लम तो सॉल्व कर देगा लेकिन आपको सोचने का मौका नहीं दे सकता। कोई डिसीजन लेना पड़ सकता है आपको, आपको बहुत ध्यान से उस डिसीजन को लेना है क्योंकि उस वजह से आपकी लाइफ में ना बर्डन आ सकता है। आप हो सकता है july month में उस डिसीजन की वजह से बर्डन लो, ये भी हो सकता है। आपके डिसीजन में बर्डन लेने की वजह से चीजें स्लो हो, यहाँ पे ये भी हो सकता है। उसके अलग देखो गाइस, मुझे यहाँ पे आपको 110% july month में मान सम्मान इक्वल गिव एंड टेक मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर आप किसी लव लाइफ को लेकर ये जुलाई मंथ की रीडिंग देख रहे हो और आपको ये लगता है कि मेरे पर्सन ने मुझे इतना मान सम्मान नहीं दिया, मुझे इक्वल गिव एंड टेक नहीं दिया, मेरे प्यार को तराजू में तोल कर डाल दिया, क्योंकि यहाँ तराजू यहाँ पर तराजू है, तो यहाँ पर वो चीजें अब बैलेंस होंगी, यहाँ पे अब कॉम्प्रोमाइज होगा, यहाँ पे दोनों की बातें सुनी जाएंगी, ये चीजें दिखाई दे रही हैं। डेथ का कार्ड फिर से आया है पाइल नंबर वन, जो ट्रांसफॉर्मेशंस को ही बताता है, जो बताता है कि आपकी लाइफ में तो बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। और मेन मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपकी लाइफ में खुशखबरी आने वाली है, ठीक है, एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म आने वाला है। The world का कार्ड बताता है कि देखिए पाइल नंबर वन, आप ट्रेवल कर सकते हो। अगर मैं इन दोनों को इन दोनों कार्ड्स को साथ में पढ़ती हूँ तो मुझे बताता है आपका जुलाई मंथ में मुझे ट्रैवलिंग का योग दिखाई दे रहा है। आप कहीं दूर जा सकते हो, ऐसा नहीं है कंट्री वाइज जा, जा रहे हो, सिटी वाइज जा सकते हो, विलेज वाइज जा सकते हो, जॉब के पर्पज से आप जगह चेंज कर सकते हो या relationship के मामले में आप जगह चेंज कर सकते हो। उसके अलग अगर आपको काफी लंबे समय से किसी पर्सन को अपनी वैल्यू समझानी थी कि आप क्या हो, आप क्या डिजर्व करते हो और आपको क्या मिल रहा है, तो वो भी यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि आपके पर्सन को आपकी कदर समझ में आने वाली है। जुलाई मंथ में आपके प्रति कोई बहुत ज्यादा अट्रैक्शन फील करने वाला है, उसे आपका ना होना उसकी लाइफ में काफी ज्यादा खलने वाला है। वो पर्सन आपकी तरफ आ सकता है, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है। या तो वो पर्सन आपकी तरफ आ सकता है या उसकी, उसका कम्युनिकेशन आपकी तरफ आ सकता है। लेकिन यहाँ पे या तो आप कहीं जा सकते हो या वो पर्सन आपके पास आ सकता है, यानी कि ट्रैवलिंग का योग मुझे दिखाई दे रहा है। जॉब के सिलसिले से भी आप बाहर जा सकते हो, ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन पाइल नंबर वन मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपकी चीजें थोड़ी स्लो हो सकती हैं, ठीक है, मतलब ये कुछ चीजों में चीजें स्लो होंगी और कुछ चीजों में चीजें बहुत तेजी से होंगी, तो आपको बहुत ज्यादा बैलेंस करके चीजों को चलना होगा। यहाँ पे आपको ये बोला जा रहा है। उसके अलग मुझे पाइल नंबर वन ये भी दिखाई दे रहा है कि आप ना इस जुलाई मंथ में काफी ज्यादा लॉजिक के बेस पर सोचोगे, एक भी इमोशंस का कार्ड नहीं है, यानी कि आप बहुत दिमाग से काम करने वाले हो, बहुत प्रैक्टिकली काम करने वाले हो, इमोशंस में नहीं बहोगे, जो कि बहुत अच्छी चीज है। आपको इमोशंस में नहीं बहना है। मेन आपको एज अ गाइडेंस भी बोला जा रहा है, जो भी निर्णय लो बहुत सोच समझ कर, बहुत ज्यादा ध्यान से आपको लेना है। लग्जीरियस आइटम्स, मटेरियलिस्टिक चीजें आपके पास हो सकती हैं, किसी तरह से आपको मिल सकती हैं, आप उसमें पैसा खर्च कर सकते हो, ये भी दिखाई दे रहा है। कुछ लोग अगर प्रेगनेंसी एक्सपेक्ट कर रहे हो, काफी लंबे समय से वेट कर रहे हो, तो यहाँ पे मुझे प्रेगनेंसी भी दिखाई दे रही है। आप july month में शॉपिंग भी कर सकते हो, चाहे कपड़ों को लेकर हो, ज्वेलरी को लेकर हो, या फिर फर्नीचर को लेकर हो, ये चीजें मुझे दिखाई दे रही हैं। ओवरऑल पाइल नंबर वन मुझे july month आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। इवन मुझे यहाँ पे आपके सामने कुछ सीक्रेट्स आते हुए भी दिखाई दे रहे हैं जो कि आपके ही फेवर में होंगे। ऐसा नहीं है कि आपको लगेगा कि वो यार ये क्या है। The emperor and the world फिर से आया है, the hanged man आया है एंड the hermit आया है। देखिए पाइल नंबर वन, मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आप ना इस मंथ में बहुत ज्यादा अपनी अथॉरिटी में रहोगे, यानी कि अब आप इस मंथ में ना तो रोने धोने वाले हो, ना सैड रहने वाले हो, मतलब आप अपने हक के लिए लड़ने वाले हो। और यहाँ पे तो six of pentacles and justice भी आया है जो बता रहा है आप पूरे अथॉरिटी में रहने वाले हो, बहुत लॉजिक्स पे देखने वाले हो, किसी चीज को लेकर कोई कॉम्प्रोमाइज के मूड में आप नहीं रहोगे। ट्रैवल आप बिल्कुल कर सकते हो, किसी को आपकी बहुत ज्यादा वैल्यू समझ में आने वाली है। कोई आपको जो अपनी दुनिया मानता था, जो आपसे कहता था कि भाई आप, आप मेरी दुनिया हो, उस बंदे को या बंदी को आपकी कदर समझ में आने वाली है, वो बंदा आपके पास आने वाला है। मुझे यहाँ पे पाइल नंबर वन ये भी दिखाई दे रहा है, आप कुछ चीजों को ना पूरी तरह से अपने दिमाग से, दिल से निकालने वाले हो, यानी कि आप भगवान को कुछ चीजें सौंपने वाले हो, उसके बारे में आप कोई टेंशन नहीं लोगे, जो कि बहुत अच्छी चीज है। हर्मिट का कार्ड बता रहा है कि पाइल नंबर वन आप किसी लो, किन्हीं लोगों से ना दूरियाँ बना सकते हो, यानी कि आप ना जो लोगों को, जो जिन लोगों की प्रेजेंस आपको अच्छी नहीं लग रही है ना, जो लोग आपको अच्छे नहीं लग रहे हैं, आप अब उनसे खुद से कट हो जाओगे। यानी कि ओवरऑल मैं बोलूँ तो आप ना ज्यादा भीड़ भाड़ में नहीं रहने वाले हो july month में, आप अपने आप में रहने वाले हो, अपने आप पे काम करने वाले हो। शायद आप बहुत ज्यादा मेडिटेट करोगे, स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाओगे। ओवरऑल आपका भगवान पर विश्वास बढ़ेगा, क्योंकि आपके फेवर में चीजें हो रही हैं, आपकी लाइफ में खुशखबरियां आ रही हैं, आपकी लाइफ में चेंज हो रहा है, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म हो रहा है, आप अपनी अथॉरिटी में हो, तो आपका विश्वास ना भगवान पे बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है july month में। और आप ना लोगों की तरफ बढ़ने की बजाय अपने आप भगवान में लीन रहना, मेडिटेट करना, अपने आप को हील करना, इन सब प्रोसेस पे ज्यादा ध्यान देने वाले हो। ये चीजें भी मुझे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं? Forgiveness, a year from now, Big happy changes, third time changes, happy changes का कार्ड आया है। हेल्पफुल पीपल, देखिए यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आपको माफ करना होगा किसी चीज को लेकर, किसी पर्सन को लेकर, क्योंकि आप किसी बात का बहुत ज्यादा बर्डन ले रहे हो। शायद आपके साथ किसी बंदे ने या बंदी ने पास्ट में बहुत गलत करा है, जिस वजह से आप उसे माफ नहीं कर पा रहे हो। तो आपसे बोला जा रहा है आप उसे माफ कर दो। उसके अलग ये भी बोला जा रहा है पाइल नंबर वन, आज से लेकर पूरे ये जो साल चल रहा है ना, जैसे july month 2021 से लेकर 2022 तक आपकी लाइफ में ना लगातार कंटिन्यूअसली चेंजेस आने वाले हैं और वो चेंजेस ना आपकी खुशियों के लिए होंगे। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा परेशान रहोगे इन चेंजेस से, लेकिन आप फील करोगे कि मेरी लाइफ ना चेंज हो रही है, मेरा एटीट्यूड चेंज हो रहा है, मेरी चीज़ें चेंज हो रही हैं। तो ये चीज़ें आप फील करोगे, यानी कि जुलाई 2021 टू 2022 ये आपसे बोला जा रहा है। आप इस महीने में किसी की मदद कर सकते हो, वो भी अपनी इच्छा से। ऐसा नहीं है कि कोई और आपसे फोर्स करे कि भाई मेरी मदद करो, और ये भी हो सकता है कि आपकी लोग मदद करें july month में किसी भी चीज को लेकर हो। ऐसा नहीं मैं बोल रही हूँ लव लाइफ को लेकर हो या कैरियर को लेकर हो, किसी भी एरिया ऑफ फील्ड से आपको अपने इर्द गिर्द काफी हेल्पफुल पीपल मिलेंगे जो आपको गाइड करेंगे, आपकी हेल्प करेंगे। ये चीजें हैं। पेशेंस, कॉर्नुकोपिया, आप काफी लंबे समय से पाइल नंबर वन कोई विश मांग रहे हो, वो फुलफिल होने वाली है इन द july month, ठीक है। जस्टिस कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड बिल्कुल आया है। अगर आप किसी कोर्ट केस को काफी लंबे समय से फेस कर रहे हो तो वो भी, उसमें भी आपको न्याय मिलेगा, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। आपसे बोला जा रहा है एज अ गाइडेंस कि थोड़ा और सब्र करो, चीजें आपके हिसाब से हो रही हैं, आपकी विशेष फुलफिल हो रही हैं। आप सोचो तो अच्छा सोचो, पॉजिटिव सोचो, चीजें सब होंगी, आपकी विशेष फुलफिल होंगी, आपकी लाइफ में चेंज आएगा, ट्रांसफॉर्म आएगा, लेकिन पॉजिटिव रहना है। कॉन्ट्रैक्ट को लेकर अगर आप किसी कॉन्ट्रैक्ट में काफी लंबे समय से फंसे हुए हो, किसी कैरियर को लेकर, relationship को लेकर कोई कॉन्ट्रैक्ट आपको साइन करना है तो थोड़ा सोच समझ के करना है। The thinking women बताता है अच्छे से सोच समझकर उसकी जांच पड़ताल करके ही करना, जल्दी में कुछ नहीं करना, क्योंकि यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी आया था जो बता रहा था कोई डिसीजन जल्दी में लेना पड़ सकता है, उसमें जल्दी नहीं कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा वो चीजें स्लो हो जाएं, क्योंकि उस स्लो में आपका फायदा है, इसीलिए आपसे बोला जा रहा है। मोनोलॉजी से आया है set out of your comfort zone. आपसे बोला जा रहा है आपको ना अपने कंफर्ट जोन को सेट करना होगा कि आपका ये कंफर्ट जोन है, एज एन कि आपको ना अपने आप को जबरदस्ती रिस्क में नहीं डालना है कि चलो जो होगा सो होगा, ऐसा आपको नहीं करना है। पहले से आपको एक अपना बैकअप लेकर चलना है, specially in july month. Hold your vision. आप जो अपने सोच में रख रहे हो ना, उस चीज़ को पॉजिटिव रखो पहली चीज़, और दूसरी चीज़ उस चीज़ को विजुलाइज करो। जितनी ज़्यादा देर तक उस चीज़ को विजुलाइज करोगे उतनी जल्दी वो चीज़ें आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होंगी, उतनी जल्दी वो चीज़ें आपकी फुलफिल होंगी, वो विशेस आपको फुलफिल होंगी। यानी कि आपको पेशेंसली चीज़ों को विजुलाइज करते रहना है, स्टेप बाय स्टेप करते रहना है, चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होती रहेंगी, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। ठीक है पाइल नंबर वन, तो ये था आपका july month जो मुझे मेन दिखाई दे रहा है कि आपकी लाइफ में खुशखबरी आने वाली है, गुड न्यूज़ आ रही है, आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज हो रहा है। तीन तीन बार इस चीज़ ने हमें श्योरिटी दिला दी कि मेरे व्यूअर्स यानी कि पाइल नंबर वन की लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंज आने वाला है। That's a very good news pile number one. तो ये थी मेरी रीडिंग। आई होप आपको आज की मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताना और मेरे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, tata, bye bye. Hello pile number two, तो जिस किसी का भी बर्थ मंथ है जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए ये july month क्या-क्या लेकर आ रहा है, क्या न्यूज़ आपके लिए लेकर आ रहा है। गाइस, एक जनरल और एक कलेक्टिव रीडिंग है, तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। तो चलिए देखते हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या लेकर आ रहा है ये july month मेरे व्यूअर्स के लिए। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या लेकर आ रहा है ये july month. ओ ओ वन। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या लेकर आ रहा है ये july month. Two, three, four, five, six. Tarot से देखते हैं कि आपके लिए ये july month क्या-क्या लेकर आ रहा है, क्या न्यूज़ लेकर आ रहा है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या लेकर आ रहा है ये july month मेरे व्यूअर्स के लिए, पाइल नंबर टू के लिए। One, two, three, four, five, six, seven, eight and bottom of the deck आया है page of cups. Very nice भाई। चलिए देखते हैं मूनोलॉजी से आपके लिए क्या गाइडेंस दी जा रही है for the july month. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए।
वन टू आपको क्या करना चाहिए? आपके लिए गाइडेंस के लिए कार्ड्स निकाल लेते हैं फॉर the july month. मेरे व्यूअर्स को के मेरे व्यूअर्स को पाइल नंबर टू को क्या करना चाहिए? One two three four. Angels आपसे क्या कहना चाहती हैं अबाउट your life, आपकी लाइफ के विषय में, आपके july month के विषय में क्या कहना चाहती हैं एंजल्स? गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। One two three four. Major arcana आपसे क्या कहना चाहते हैं july month के विषय में? क्या न्यूज़ लेकर आ रही है ये july month मेरे व्यूअर्स के लिए, पाइल नंबर टू के लिए? गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। बहुत सारे कार्ड्स हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। वन टू थ्री फोर। चलिए देख लेते हैं, अभी इन्हें साइड कर देते हैं। पहले हम ओशोज से देखते हैं। First is transformations, the fool, guidance, very nice, schizophrenia, abundance, completions, very nice भाई। पाइल नंबर टू बहुत ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं ओशोज के अकॉर्डिंग। देखिए पाइल नंबर टू, मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपके लिए july month ना काफ़ी कुछ लेकर आ रहा है। इस july month से काफ़ी लोग मेरे जो व्यूअर्स हैं ना वो कन्फ्यूज़न से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप किसी ऐसे मझधार पे हो, किसी ऐसे क्रॉस रोड पे हो जहाँ आपको समझ नहीं आ रहा है, जहाँ आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी नहीं है, तो इन the july month आपको क्लियरिटी मिलते हुए दिखाई दे रही है। यानी कि अब आप दो मझधारों के बीच में फंसे रहने की बजाय आप एक न्यू बिगनिंग करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो। मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है इस न्यू बिगनिंग के स्टार्ट करते ही आपकी लाइफ में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्म आता हुआ दिखाई दे रहा है। एक हैप्पी चेंज आपकी लाइफ में आता हुआ दिखाई दे रहा है। एक ऐसा चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में जिसमें अबेंडेंस ही अबेंडेंस है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। अगर आप किसी रिश्ते को लेकर अपने आप को इनकम्प्लीट फील कर रहे हो, किसी चीज़ के मामले में अपने आप को इनकम्प्लीट महसूस कर रहे हो काफ़ी लंबे समय से, तो यहाँ पे वो कंप्लीटेशंस होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। यानी कि july month मेरे व्यूअर्स के लिए काफ़ी कुछ एक बिग चेंज, एक बहुत बड़ी न्यूज़ लेकर आता हुआ दिखाई दे रहा है। मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि इन the july month काफ़ी लोग आपको गाइड करेंगे। एंजल्स यूनिवर्स तो आपका साथ दे ही दे रही हैं, साथ में आपके इर्द गिर्द काफ़ी ऐसे लोग भी होने वाले हैं जो मेरे व्यूअर्स को गाइड करने वाले हैं और वो आपको सही मार्गदर्शन देंगे। आपको यहाँ पर लोगों की सुनने की, समझने की, लिए बोला जा रहा है, यानी कि सुनिए, सबकी सुनने के बाद ही आप कोई डिसीज़न लीजिए, क्योंकि जो आपको कुछ गाइड करने के लिए बोल रहा है वो आपके अच्छे के लिए, आपके भले के लिए, आपके अबेंडेंस के लिए ही बोल रहा है। ओवरऑल आप लोगों की सुनोगे, लोगों के गाइडेंस में रहोगे तो आप इस दो क्रॉस रोड पे, जैसे आप अपने आप को एक क्रॉस रोड पे फील कर रहे हो, एक डेड लॉक पे फील कर रहे हो, तो आप उस डेड लॉक से, उस क्रॉस रोड से निकल जाओगे, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। यानी कि ओवरऑल सबकी सुनने के बाद एक न्यू बिगनिंग करने के लिए बोला जा रहा है। चेंज आपकी लाइफ में मुझे आता हुआ दिखाई दे रहा है। पाइल नंबर टू, यहाँ ओवरऑल एनर्जी आई है पेज ऑफ कप्स की, उसके अलग यहाँ पे है knight of cups, the hierophant, the devil, king of wands, अरे वाह, eight of wands, very nice, nine of pentacles, the tower and the temperance. देखिए पाइल नंबर टू, सबसे पहली चीज़, अगर आप काफ़ी लंबे समय से आपकी जो दुनिया है वो हिली हुई है, आप काफ़ी लंबे समय से कोई बैड फेस जो है महसूस कर रहे हो या आप एक बैड फेस से गुजर रहे हो, तो उसका अंत होने वाला है। यहाँ पे ये बोला जा रहा है अगर आप काफ़ी लंबे समय से किसी के कंट्रोल में थे, किसी को लेकर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव थे, गुस्से में थे, या कोई आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था, आपको कोई ज़्यादा कंट्रोल करना चाहता था और आप उस कंट्रोल में नहीं आना चाहते थे और इस वजह से आपकी लाइफ में बहुत बड़ा टावर मोमेंट आया हुआ था, तो अब आप उससे निकलने वाले हो, क्योंकि वही पर्सन आपके साथ यहाँ पे विद this temperance card आपके साथ न्यू बिगनिंग करता हुआ, आपके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। उसका ऑफर आपके पास आता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई पास्ट का पर्सन, कोई अनएक्सपेक्टेड पर्सन जिसने कभी पास्ट में आपको कंट्रोल करना चाहा, जो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट टेम्पर्ड है, जो आपके प्रति काफ़ी ज़्यादा रूल्स रेगुलेशंस बनाता है, जिसकी कोई सीक्रेट्स आपके सामने आए हैं, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में टावर मोमेंट आया है, आपकी दुनिया हिल गई है, वो पर्सन आपकी तरफ आ रहा है। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है और वो बेसिकली आपके लिए एक लव ऑफर लेकर आ रहा है, न्यू बिगनिंग का ऑफर लेकर आ रहा है। शायद यहाँ पे तभी the fool का कार्ड आया था। ये जो भी पर्सन है आपके लिए अब आज की डेट में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इस पर्सन ने आपको पास्ट में अपना फॉल्स ईगो, अपना झूठा ईगो, यानी कि आपको कंट्रोल करके दिखाया कि भाई मैं आपसे ज़्यादा पावर में हूँ, ज़्यादा अथॉरिटी रखता हूँ या रखती हूँ, मैं हर तरह से आपसे ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, तो वही अपना ये जो झूठा अहंकार था उसी झूठे अहंकार को पीछे छोड़कर आपकी तरफ बढ़ रहा है। डिसीज़न आपका होगा, यानी कि ओवरऑल आपसे बोला जा रहा है ये पर्सन आपकी तरफ आ रहा है, आप इसे अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हो या नहीं चाहते हो, टोटली आपके ऊपर है। अगर आप इससे मैरिड हो तो ये तभी भी आपकी तरफ आने वाले हैं, और अगर आप अनमैरिड हो तो ये आपकी तरफ कॉम्प्रोमाइज़ करके एक कमिटमेंट का ऑफ़र लेकर आना चाह रहे हैं। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं, यानी कि अब आपको कंट्रोल नहीं करा जाएगा, ये आपके सामने ये प्रस्ताव लेकर आते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। इन पर्सन की वजह से आपकी अगर दुनिया हिल चुकी थी, तहस नहस हो चुकी थी, आप काफ़ी लंबे समय से परेशान हो, तो ये वही पर्सन है आपकी लाइफ में। शायद तभी यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशंस का पहला कार्ड आया कि आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ रहा है। एक तरह से ये पर्सन आपके लिए खुशियाँ लेकर आना चाहता है, ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं, लेकिन फिर भी डिसीज़न आपको लेना पड़ सकता है यहाँ पे इस विषय में। ओवरऑल अगर आप काफ़ी लंबे समय से किसी भी चीज़ को लेकर काफ़ी स्टकनेस महसूस कर रहे थे, बंधे हुए महसूस कर रहे थे, कुछ चीज़ें मूवमेंट ही नहीं ले रही थी, तो वो चीज़ें अब मूवमेंट लेंगी with this eight of wands card आपकी तरफ। अगर किसी चीज़ का कोई कॉल लेटर नहीं आ रहा था, चाहे पर्सन से रिलेटेड हो, चाहे कैरियर से रिलेटेड हो, तो वो कम्युनिकेशन भी आपकी तरफ आ रहा है। कोई ट्रैवल करके आपकी तरफ आ सकता है या आप खुद ट्रैवल कर सकते हो, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं मुझे यहाँ पे pile number two july month में आप अपनी पूरी अथॉरिटी में with this king of wands दिखाई दे रहे हो, लीड लेते हुए दिखाई दे रहे हो, अपनी दुनिया खुद क्रिएट करते हुए दिखाई दे रहे हो। हो सकता है काफ़ी लोग यहाँ पे अकेले रहने का निर्णय लें, यानी कि इनके प्रस्ताव को रिजेक्ट कर दें और the fool की तरह एक तरह से अपने आप अपनी ज़िंदगी जिए, क्योंकि यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी आया है जो बता रहा है कि अब आप शायद अपनी इंडिपेंडेंसी को एंजॉय करना चाहते हो, उसमें रहना चाहते हो, अपने आप पे काम करना चाहते हो, सेल्फ लव करना चाहते हो, कुछ बनकर दिखाना चाहते हो कैरियर वाइज, यानी कि आप दुनिया को दिखाना चाहते हो, स्पेशली इस पर्सन को दिखाना चाहते हो जो आपको कंट्रोल करना चाहता था कि आप भी कुछ पावर रखते हो, आपके अंदर भी कुछ पावर है, कुछ स्पार्क है, अपने लिए जीना आपको भी आता है। इस तरह से शायद काफ़ी लोग यहाँ पे ये डिसीज़न ले सकते हैं, इनका प्रस्ताव रिजेक्ट कर सकते हैं। और काफ़ी लोग शायद इनके सामने ये प्रस्ताव रखें कि अब आप अपनी अथॉरिटी में रहना चाहते हो, इक्वल गिव एंड टेक के मूड में हो आप, किसी कंट्रोल के मूड में आप नहीं हो, अब आपको रहना है तो जैसे एक पर्सन दूसरे पर्सन के साथ रहता है उस तरह से रहना चाहते हो, एक दासी या दास की तरह नहीं, यानी कि आप स्लेव बनना नहीं चाहते हो जैसा ये आपको पास्ट में रखना चाहते थे। मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है पाइल नंबर टू, कहीं ना कहीं कुछ आपको ना किसी के सीक्रेट्स पता चल सकते हैं। वो सीक्रेट्स ऐसा नहीं है बहुत बड़े हों, छोटे बड़े किसी भी तरह के हो सकते हैं। उससे आप थोड़ा डिस्टर्ब हो सकते हो, थोड़ा एग्रेसिव हो सकते हो, आपको गुस्सा आ सकता है। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। कुछ कुछ केसेस में मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है आप कोई फंक्शन जैसे रिचुअल फंक्शंस होते हैं ना, जैसे पूजा पाठ के, स्पिरिचुअलिटी के कुछ उस तरह से जो होते हैं, आप या तो उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो या उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये चीज़ें भी मुझे दिखाई दे रही हैं।
आप इस मंथ में, july month में आप अपनी फैमिली के प्रति यानी कि अपने पेरेंट्स, अपने ब्रदर सिस्टर के प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटेड होने वाले हो। थोड़ा चिड़चिड़ापन आपके अंदर रहने वाला है इस महीने में, ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। ओवरऑल मुझे यहाँ पे पाइल नंबर टू आपकी तरफ काफ़ी गुड न्यूज़ आते हुए दिखाई दे रही हैं, क्योंकि काफ़ी ऑफर्स मुझे यहाँ दिखाई दिए, जैसे page of cups, knight of cups, eight of wands, जो मुझे बता रहा है कि आपकी तरफ कोई ऑफ़र आ रहा है, बहुत स्पीड से आ रहा है। आपको थोड़ा ध्यान देना है, निर्णय आपको लेना पड़ सकता है। जो भी ये है आ आपके लिए पॉजिटिव फॉर्म में रहा है, नेगेटिव फॉर्म में नहीं रहा है। कुछ मामलों में यहाँ पे किसी के सीक्रेट खुल सकते हैं जो आपको डिस्टर्ब कर सकते हैं, ये चीज़ें भी हैं। मेजर अरकाना से देख लेते हैं। The tower का कार्ड फिर से आया है, जस्टिस, the moon और यहाँ पे the empress आया है। देखिए पाइल नंबर टू डेफिनेटली आपके सामने किसी की तो सीक्रेट्स खुलने वाले हैं। यहाँ पे किसी ने जिसने आपसे झूठ बोला है काफ़ी लंबे समय से, उसके सीक्रेट्स आपके सामने खुलेंगे, उससे आप थोड़ा डिस्टर्ब हो सकते हो। इन the July month आपके प्रति कोई बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका लुक कैसा है, आपका बोलने का तरीका कैसा है, मतलब ओवरऑल वो आपके तरीके से, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड से ना काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। कुछ लोग शायद यहाँ पे प्रेगनेंसी के लिए अगर देख रहे हो तो प्रेगनेंसी आपकी हो सकती है। The moon का कार्ड अगेन मुझे ये बता रहा है कि कुछ सीक्रेट्स तो डेफिनेटली आपके सामने आएंगे, जो राज आपसे छुपे हुए हैं ना, वो छुपे हुए राज आपके तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ पे कोई राज डेफिनेटली आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, पाइल नंबर टू। उसके अलग जस्टिस का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि वो मैंने आपको यहाँ पे भी बताया कि अब आप ना इक्वल गिव एंड टेक के मूड में हो, आप कुछ किसी के कंट्रोल में नहीं रहना चाहते हो, तो आपको इस महीने में न्याय मिल सकता है, आप न्याय की मांग कर सकते हो, आप क्या चाहते हो आप ये दूसरे पर्सन को डिलीवर कर सकते हो। यानी कि अगर आपने खुद से ही सोच रखा है कि आपको क्या चाहिए, तो ये चीज़ें अब आपके अंदर नहीं रहेंगी, ये चीज़ें आप जिस पर्सन से चाहते हो उस तक ये मैसेज पहुंच सकता है। ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि आप उनसे क्या चाहते हो, ये चीज़ें भी हैं। फॉरगिवनेस, अपॉर्चुनिटी, अबेंडेंस, अबेंडेंस का कार्ड फिर से आया है एंजल्स के माध्यम से, and big happy changes, very nice. देखिए पाइल नंबर टू जो भी है, जितने भी टावर के कार्ड आए हैं, फिर भी आपकी लाइफ में ना दो दो बार ट्रांसफॉर्मेशंस के कार्ड ज़रूर आए हैं, हैप्पी चेंजेस के कार्ड ज़रूर आए हैं। यानी कि july month में आपके साथ जो भी हो रहा है ना, आप फिर भी काफ़ी ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हो। आपकी लाइफ में ना चेंजेस जो हो रहे हैं वो आपके भले के लिए हो रहे हैं, आप ये चीज़ें महसूस कर रहे हो और आप कहीं ना कहीं लोगों को माफ़ करते हुए भी मुझे दिखाई दे रहे हो। फॉरगिवनेस का कार्ड, क्योंकि आपको ऐसा लगने वाला है इन द july month में कि जो भी हो इनकी वजह से मैं आज इस मुकाम तक पहुंच पाई हूँ या पाया हूँ, मैं अपने लिए खड़ा होना जान गई हूँ या जान गया हूँ, अपने न्याय के लिए, अपने हक के लिए मैं, मुझे लड़ना आ गया है। तो आप कहीं भी हो, किसी भी वजह से, इन वजह से इनको माफ़ करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो। आपको काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलते हुए दिखाई दे रही है इन द july month. किसी भी तरह की अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं। मुझे यहाँ पे लव लाइफ को लेकर तो मेन लग रहा है कंप्लीटेशंस का, काफ़ी लोगों का इन द july month यहाँ पे रिकन्सिलेशन हो जाएगा, वो भी पर्सन की तरफ से ऑफ़र आएगा। काफ़ी लोग के पास ऑफ़र आएगा लेकिन वो रिजेक्ट कर सकते हैं, ये चीज़ें भी हैं। अबेंडेंस इस मंथ में आपके लिए लिखी हुई है, अपॉर्चुनिटी इस मंथ में आपके लिए लिखी हुई है। एंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं? थर्ड टाइम स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड आया है, एक्शन का कार्ड आया है and goddess of the moon. काफ़ी ज़्यादा सिमिलर कार्ड्स आए हैं, ये डेस्टिनीज के कार्ड्स हैं। Pile number two, storm warning, tower and यहाँ पे भी आपका टावर का कार्ड आया है। देखिए पाइल नंबर टू, आपको बहुत ज़्यादा सचेत होने की ज़रूरत है इन द july month. या तो आपके कोई सीक्रेट्स, आपके कोई ऐसे राज हैं जो आप किसी को बताना नहीं चाह रहे हो, वो खुल सकते हैं, और अगर किसी और के हैं तो उस मामले में आपको काफ़ी ज़्यादा सचेत होना है। डेफिनेटली जो छुपे हुए राज हैं यहाँ पे खुलने वाले हैं इन द july month में। आपको उसके प्रति एक्शन भी लेना पड़ सकता है। अगर आपके कोई राज खुल रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको कहीं ना कहीं अपने लिए स्टैंड लेना पड़ सकता है, और अगर किसी और के राज खुल रहे हैं तो आपको उसकी वजह से उसके अगेंस्ट भी हो सकता है, आपको एक्शन लेना पड़ सकता है। गॉडेस ऑफ द मून का कार्ड बता रहा है कि आपकी इंट्यूशंस बहुत ज़्यादा हाई होने वाली है इन द july month. आपको कहीं ना कहीं फील होने लगेगा कि मेरे साथ कुछ गड़बड़ हो रहा है या मेरा कुछ अच्छा हो रहा है, इस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है। आपका देखिए केयरिंग कनेक्शन का कार्ड आया है। डेफिनेटली देखिए गाइस, आपकी तरफ कोई तो ऑफर आ रहा है with this the caring connection. जो आपसे बेहद प्यार करता है, जो आपकी केयर करता है, वो पर्सन आपकी तरफ आ रहा है, या आप हो सकता है उनकी तरफ बढ़ सकते हो, जिसमें आपको सफलता मिलेगी, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। बस आपको यहाँ पे सचेत रहने के लिए, अपने इंट्यूशंस को फॉलो करने के लिए और समय आने पर एक्शन लेने के लिए बिल्कुल कहा जा रहा है। उसके प्रति आपको सचेत रहने के लिए एज अ वार्निंग आपके लिए कहा जा रहा है। इन चीज़ों को टाल मटोल नहीं करना है। Look at the bigger picture and hold your vision. देखिए मूनोलॉजी से आपके लिए आया है कि देखो, जैसे कहते हैं ना, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, इसी तरह से ये जो सीक्रेट्स खुल रहे हैं ना, तो आपसे बोला जा रहा है कि इन्हें ध्यान से देखो, ये आपके भले के लिए हो रहे हैं। शायद किसी और के सीक्रेट्स आपके सामने आ रहे हैं जिसे आप इमोशनली उन चीज़ों को इग्नोर कर रहे हो। तो आपसे बोला जा रहा है अब उन चीज़ों को इग्नोर नहीं करो, उन चीज़ों को देखो, वो जानबूझकर आपके सामने लाई जा रही हैं ताकि आप इमोशंस में ना बहकर इन चीज़ों के प्रति सचेत हो जाओ। और तभी ओशोज़ में से कार्ड आया है गाइडेंस का। एंजल्स आपको कुछ बताना चाह रही हैं कि ये पर्सन आपके लिए सही नहीं है या ये चीज़ आपके लिए सही नहीं है, आप जिस डायरेक्शन में जा रहे हो वो डायरेक्शन आपके लिए सही नहीं है। तो आपको बहुत ज़्यादा july month में ध्यान रखने के लिए बोला जा रहा है। मतलब आप अपने आप अथॉरिटी में तो रहोगे, लेकिन ये नहीं है कि आप ज़बरदस्ती कुएँ में कूद जाओ, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। बहुत ध्यान से आपको चीज़ों को देखना है। होल्ड your vision का कार्ड बता रहा है कि जो आप सपने देख रहे हो, जो आप सपने बुन रहे हो, जिस भी चीज़ में आपने सपने देखे हैं, जो भी देखे हैं वो पूरे हो रहे हैं। बस आपको उन्हें होल्ड रखे रहना है, उन्हें चेंज नहीं करना है, उनमें कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है, उनमें कुछ हेर फेर नहीं करना है। अदरवाइज़ उनमें हेर फेर करने के चक्कर में वो चीज़ें डिले हो जाएंगी। क्योंकि यहाँ पे मुझे july month में काफ़ी लोगों की लाइफ में ना खुशखबरियाँ आते हुए, चेंज आते हुए दिखाई दे रहा है, गुड न्यूज़ अबेंडेंस की तरह आते हुए दिखाई दे रहा है, पर्सन की तरफ से ऑफर आते हुए दिखाई दे रहा है। तो अपने जो आपने मैनिफेस्ट करा है, जो आप सपने बुन रहे हो, उन्हें आप, आप थामे रहो, उन्हें अभी आप अपने दिमाग से, अपने सबकॉन्शियस माइंड से नहीं निकालो, ऐसा आपसे बोला जा रहा है, specially in the July month. देखिए पाइल नंबर टू, यहाँ पे टावर के कार्ड बहुत बार आए हैं। आपको हो सकता है थोड़ा फाइनेंसेस के ऊपर ध्यान रखना होगा। जैसे ये टावर के कार्ड ऐसा नहीं होता है लव लाइफ को लेकर ही हो, हो सकता है आपके घर चोरी हो सकती है, आपको कुछ पैसों से लेकर नुकसान हो सकता है, कोई आपका जो फ्रेंड है वो आपको कोई किसी तरह का चीट कर सकता है, किसी तरह का बुरा एक्सीडेंट हो सकता है। तो ये टावर का कार्ड का मतलब ये नहीं है कि आप लव लाइफ को लेकर ही समझो कि मेरी लव लाइफ तो ऑलरेडी इतनी ख़राब चल रही है और फिर से ये टावर के कार्ड आए हैं। टावर के कार्ड बताते हैं कि आपको किसी भी ऑफ किसी भी एरिया ऑफ फील्ड में ना नुकसान पहुंच सकता है, आपको बहुत सावधानी से चलना होगा। जैसे अगर आप ड्राइव कर रहे हो, कार से जा रहे हो तो स्लो करना है अपनी स्पीड को, किसी पे भी जल्दी से भरोसा नहीं करना है आपको। इस तरह से आपको सचेत करा जा रहा है। अगर आप घर से कहीं बाहर जा रहे हैं तो अपने घर में अच्छे से लॉक वॉक लगा कर जाएं, क्योंकि चोरी होने का डर हो सकता है। इस तरह से यहाँ पे आपको सचेत करा जा रहा है, ठीक है। तो ये थी मेरी reading for the for the pile number two for the July month. I hope आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताना और मेरे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, tata, bye bye.